Nadabet नाड़ाबेट एक ऐसी जगह है जहाँ रोमांच, देशभक्ति, मनोरंजन का सुंदर समायोजन होता है। नाडाबेट इंडो पाक बॉर्डर के नाम से भी जाना जाता है, जो कि गुजरात के बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट में सुई गाँव से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि नाडाबेट में आप कहाँ रह सकते हैं और रहने की जो सुविधाएँ हैं उसकी बुकिंग कैसे करवा सकते हैं। दोस्तों, क्योंकि आप जानते हैं कि नाडाबेट इंडो पाक बॉर्डर है और यहाँ से सबसे नियरेस्ट जो विलेज है वो है सुई गाँव, जो कि ऑलमोस्ट नाडाबेट से 20 किलोमीटर की दूरी में है। इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा रहने के ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। यदि आप 20 किलोमीटर के आसपास, मतलब सुई गांव और नाडाबेट के आसपास जितने भी लोकेशन सर्च करते हैं तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ दो ही ऑप्शन है रहने के लिए। सबसे पहला ऑप्शन है नाडाबेट के अंदर ही जो मंदिर है नाडेश्वरी टेम्पल, वहाँ जो रहने की सुविधा है, और दूसरा है सुई गांव में स्थित एक गेस्ट हाउस जिसका नाम है सरहद गेस्ट हाउस। मतलब आप 20 किलोमीटर के आसपास इन दोनों ऑप्शन में से किसी भी एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं डिटेल में दोनों ऑप्शंस के बारे में आपको समझा देती हूँ। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नाडेश्वरी मंदिर में जो रहने की सुविधा है। नाडेश्वरी मंदिर नाडाबेट की एंट्री गेट से ऑलमोस्ट एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर नाडेश्वरी माँ का एक बहुत ही भव्य और सुंदर मंदिर है, जिसके प्रीमाइसेस में ही, प्रांगण में ही रहने की सुविधा है। रहने की सुविधा की यदि हम बात करें तो उस गेस्ट हाउस का नाम है पटेल दीवान भाई अम्बाला पालदिया ऊंझा, और उसी के बैनर में नीचे लिखा गया जगदीश भाई, कांति भाई, नटवर भाई। मतलब ये सारे लोगों द्वारा शायद इस गेस्ट हाउस का निर्माण किया गया है। इस गेस्ट हाउस में दोस्तों टोटल 40 कमरे हैं, मतलब 30 जो कमरे हैं वो नॉन एसी वीआईपी रूम है और जो 10 कमरे हैं वो हैं सिंपल रूम, जो कि मंदिर के प्रांगण में बने हुए हैं, जो साधारण है, साधारण रूप से 10 यहाँ पे बनाए गए हैं। तो टोटल 40 कमरे हैं यहाँ पे अलग-अलग रहने की सुविधा के हिसाब से। ये जो 30 नॉन एसी रूम हैं वीआईपी रूम, उनका चार्जेस है एक दिन का 400 रुपया, और ये जो 10 साधारण तरीके से बनाए गए कमरे हैं इनका एक दिन का पर डे का चार्जेस है 200। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं दूसरे गेस्ट हाउस की, जिसका नाम है सरहद गेस्ट हाउस, जो कि नाडाबेट से ऑलमोस्ट 20 किलोमीटर की दूरी में सुई गांव जो है वहां पर स्थित है। सरहद गेस्ट हाउस में दो तरह के अलग-अलग प्रकार के रूम्स अवेलेबल हैं। एक है टू बेड एसी रूम, जिसका पर रूम का चार्जेस है 1680, और दूसरा है नॉन एसी रूम, जिसका चार्जेस है 1120 रुपीज़। तो ये है ऑलमोस्ट ट्वेंटी किलोमीटर्स की दूरी में सुई गांव में स्थित है, तो यहाँ भी आप बुकिंग करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों गेस्ट हाउसेस में आप कैसे रहने के लिए बुकिंग करवा सकते हैं। सबसे पहला मीन है ऑनलाइन माध्यम से आप इसमें बुकिंग करवा सकते हैं, जो कि बेस्ट माध्यम माना जाता है। यदि आप ऑनलाइन बुकिंग करवाना चाहते हैं तो आपको डायरेक्टली जाना है वेबसाइट में यात्रा धाम डॉट ओ आर जी में। इस वेबसाइट में जब आप जाएंगे तो ऊपर ही होम पेज में आपको एक सर्च बटन दिखाई देगा, जहां पर आपको टाइप करना है नाडाबेट। नाडाबेट टाइप करते ही आपको नाडाबेट के काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। नाडाबेट का फर्स्ट ही जो ऑप्शन होगा नाडाबेट सुई गांव, वहां आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इन दोनों ही गेस्ट हाउसेस की डिटेल्स जो हैं, बुकिंग की जो क्लिक क्लिक बटन्स हैं वो दिखाई देंगे। आप जिस भी प्रकार का रूम दोनों में से जो भी गेस्ट हाउस में रूम बुक करवाना चाहते हैं वहाँ आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका आगे प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी, उसमें सारे डिटेल्स आपको भरने पड़ेंगे, कितने पर्सन जा रहे हैं, कौन सा चेक इन डेट है, कौन सा चेकआउट डेट है, टोटल पर्सन कितने हैं, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, सारी चीज़ें डिटेल बुक करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन में आएगा कि आपको उसकी बुकिंग कंफर्म करनी है और उसके बाद आएगा पेमेंट का ऑप्शन। आप उसे ऑनलाइन पेमेंट आपको करनी पड़ेगी, चाहे डेबिट कार्ड हो, क्रेडिट कार्ड हो, यूपीआई हो, किसी के भी माध्यम से आप उसमें बुकिंग कर सकते हैं। इस तरीके से आपकी पूरी बुकिंग हो जाएगी और जो आपने कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, जो आपने ईमेल एड्रेस दिया है, वहाँ पर आपको जल्द ही इसकी टिकट जो है कंफर्मेशन टिकट्स मिल जाएंगी। कई बार डायरेक्टली आपको उसी टाइम पे कंफर्मेशन टिकट्स नहीं मिलती, it takes time, 24 hours में भी आपको मिलती है, कहीं कुछ घंटों के बाद भी अवेलेबल होती है। क्योंकि यहाँ रहने की जो सुविधाएं हैं दोस्तों बहुत लिमिटेड हैं, इसीलिए आपको जो बुकिंग कंफर्मेशन है वो थोड़ी देर बाद ही मिलता है, डायरेक्टली नहीं मिलता है। सेकंड मीन्स है आपका बुकिंग करवाने का, डायरेक्टली आप वहाँ पहुंचकर इन दोनों गेस्ट हाउस में पहुंचकर वहाँ बुकिंग करवाएं। उसके लिए भी सेम प्रोसेस यही रहता है कि आपको अपनी सारी डिटेल्स उन्हें देनी है, कितने पर्सन हैं उनके सारी डिटेल्स देनी है, फाइल में जो उनके पास फाइल होती है उसमें नाम एंटर करना पड़ता है, आपका एक आईडी प्रूफ आपको दिखाना पड़ता है और वहाँ पे आपको डायरेक्टली पेमेंट करनी पड़ती है। लेकिन दोस्तों यदि मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूं तो बेस्ट तरीका है ऑनलाइन माध्यम के थ्रू पहले से प्री बुकिंग करके जाइए। कारण ये है कि यहाँ पर रूम्स की जो अवेलेबिलिटीज़ हैं दोनों गेस्ट हाउस में बहुत लिमिटेड है और क्योंकि जो 3-4 महीने हैं नाडाबेट घूमने के वो परफेक्ट टाइमिंग रहता है और बहुत सारे टूरिस्ट यहाँ पर घूमने आते हैं, तो पहले से ही ज़्यादातर लोग ऑनलाइन बुकिंग करके आते हैं, तो चांसेस है कि आप वहाँ पहुँचें और आपको रूम अवेलेबल ना हो। इसीलिए आपको प्री बुकिंग करनी है और जो आपने प्री बुकिंग करी हुई है उसका आपका जो प्रूफ है, पीडीएफ जो आपको ईमेल में आया है वो आपको लेकर जाना है और साथ में जिस व्यक्ति ने उसमें बुकिंग करवाई है उसका आईडी प्रूफ वहाँ दिखाना पड़ता है। तो दोस्तों फाइनली अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों गेस्ट हाउस का कंपैरिजन और क्वालिटी ऑफ द रूम.
यदि हम क्वालिटी ऑफ रूम्स की बात करें तो दोस्तों मैं आपको क्लियर कट ये बताना चाहती हूँ कि यदि आप एक होटल टाइप की फीलिंग सोच रहे हैं कि बहुत अच्छी सुविधाएं होंगी, जैसे लग्जरी होंगी, तो दोनों ही गेस्ट हाउस में आपको ऐसी सुविधाएं नहीं मिलती हैं। साधारण तरीके से लोगों की फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड हो सके रहने की इस आधार पर, क्योंकि एरिया जो है ग्रामीण इलाका है तो बहुत फैसिलिटीज़ रूम की नहीं है। लेकिन जी हाँ, यदि आप एक दिन के लिए स्टे करना चाहते हैं तो रूम्स काफ़ी साफ़ सुथरे हैं, पानी की फैसिलिटी है ट्वेंटी फोर आवर्स की, हॉट वाटर भी आपको अवेलेबल हो जाता है, आपको बेड शीट्स मिल जाती हैं, ब्लैंकेट्स मिल जाते हैं ओढ़ने के लिए। इसके अलावा यदि हम बात करें खाने पीने की फैसिलिटीज़ की, तो जो नाडेश्वरी टेम्पल है, जो नाडेश्वरी टेम्पल में जो गेस्ट हाउस हैं, वहाँ पर मंदिर में ही सुबह और रात के समय और दिन के समय तीनों टाइम पे नाश्ते की फैसिलिटी रहती है। आप वहाँ पर तीस रुपये में, मात्र तीस रुपये में रात का डिनर भी कर सकते हैं, दिन का लंच भी कर सकते हैं और जो खाना होता है वो भी काफ़ी अच्छा होता है, एक तरीके से प्रसाद के रूप में वहाँ दिया जाता है। जहाँ हम सरहद गेस्ट हाउस की बात करें तो वहाँ खाने की फैसिलिटी नहीं है। अब दोनों ही गेस्ट हाउस को अगर हम कंपेयर करें क्वालिटी वाइज तो ज़्यादा बेटर सरहद गेस्ट हाउस के रूम है, ज़्यादा क्लीन है। यदि आप एसी के प्रेफरेंस में जाना चाहते हैं तो वहाँ आपको एसी रूम्स भी मिल जाते हैं। क्लीनलीनेस अच्छी है, फैसिलिटी ज़्यादा बेटर है कंपैरेटिव टू नाडेश्वरी टेम्पल। लेकिन हाँ, वापस से आपको 20 किलोमीटर पहले स्टे करना पड़ेगा और खाने की सुविधा आपको आसपास नहीं मिलेगी, क्योंकि सुई गांव में कहीं भी कोई अच्छा होटल नहीं है, ढाबे ही हैं। सरहद गेस्ट हाउस के पास में ही रोड साइड में ये दो ढाबे हैं जहां पर आप खाना खा सकते हैं। तो इन शॉर्ट जो है दोनों ही गेस्ट हाउस के कुछ माइनस और प्लस पॉइंट है, ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इनमें से कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके साथ एक अच्छी न्यूज़ भी है। यदि आप किसी लग्जूरियस होम स्टे की बात करते हैं, होटल की बात करते हैं, तो नाड़ाबेट में ही जल्द ही एक अपकमिंग प्रोजेक्ट है जो आने वाला है। 70 रूम्स का 5.4 लाख स्क्वायर फीट में फैले हुए विस्तार में बनने वाला प्रोजेक्ट है, जिसमें आपको वो सभी फैसिलिटी मिलने वाली हैं जिसकी आप कल्पना करते हैं एक लग्जूरियस होम स्टे की होटल के रूप में। तो ऑलमोस्ट 2-3 साल के अंदर ये प्रॉपर्टी बनने वाली है, तो आप सारी सुविधाएं इसमें ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ ये वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ। I hope कि आपको सारी बातें क्लियर कट समझ में आ गई होंगी कि nadabet आ रहे हैं तो कहाँ रहना है, कैसे रहना है। और आपको ये वीडियो यदि इंफॉर्मेटिव लगी हो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा अगर आपकी कोई भी क्वेरी रह गई हो तो। Thank you so much for watching this video.